तो यार कुछ दिनों से मेरित्वियत थोड़ी खराब थी तो इसलिए मैं कोशिश भी की मैंने वीडियो बनाओं लिक्न नहीं बना पाया ट्यूटोरियल वीडियो आप लोगों के लिए तो आज मैंने सुचा टर्मेक्स पे होई जाए तो सबसे पहले तो आपने अपने ब्र करेंगे तो आपको आउडेटेड विर्जिन मिलेगा जिसका आपको फाइदा कोई नहीं होगा क्योंकि वह उसमें आपको यह प्रेक्जिज नहीं मिलेगे नहीं वह अपडेट होपाएगा स्क्रोल डाउन करें यहाँ पर आपको मिलेगा यह डाउनलोड पक का आउप्शन एपिके जो भी आप से बोलते हैं यह विर्जिन है इसका 0.19 बीटा तो यह बीटा विर्जिन है यार इसमें हो सकता है कुछ थोड़े बहुत मैंने पहले से की यह डाउनलोड आप लोगों में यह मेरे पास है इसको इंस्टाल करूंगा तो यहाँ पर इंस्टाल एनिवे और यह इंस्टाल हो जाएगी ओपन करेंगे आम इसे स्टालिंग बूट स्टेप्स तो यार सबसे पहला काम तो आप लोगों ने यह करना है कि अक्वायर वेट लॉक कर दें अब टर्मेट्स सेट अप स्टोरेज तो यहां से अलाव अक्सेस टू मैनेज आल फाइल्स अब इसके बाद आप लोगों ने आ जाना इसबाब यह ड्राम्डी मैंने फोर्ट किया हुए पहले सी आप लोगों मैं बताता हूँ फोर्ट कैसे करना पहले हम थोड़ा सा ना सेट अप कर लें टर्मेट्स का तो यार मैं तो सिंपल सही काम करता हूँ यहां पर आपने पहली कमांड पेस्ट करने है तो यह पास टाइम जब आप लोग सेट अप कर रहे होंगे मतलब वह बंतू इसमें इंस्टाल करना है और कुछ पैकेजिज वगरा जो हैं वह इंस्टाल करने तो यह थोड़ा टाइम लेगा वह सकता है 25-30 मिनिट लग जाए आपके इंटरनेट स्पीड के बेस पे यह इत मॉइट 30 मिनिट बेस रेस्ट बार इंस्टाल हो गया तक्रीबन यहां से आप मतलब वाय और यह एस nparnau and hit enter for default so we will copy and paste the second command hit enter for default and now distro install Ubuntu third one paste enter and it is gonna install Ubuntu 24.04 मतलब 20.04 पर भी कर सकते थे दोनों पर तक्रीपन सेम ही काम होगा क्योंकि जिस तरह से हमने इसके packages मतलब इसमें इस्टाल करना है और जो सिस्टम हमने करना है उसमें दोनों तक्रीपन तक्रीपन सेम ही सिर्विस नहीं यहां यहां पर भी मुझूद है यहां से कापी करके भी आप इसको पेस्ट कर सकते हैं तो लॉगिन हो गया जना अब लॉगिन होने के बात अब हमें यह वाला क्मांट इसको पेस्ट करना एप्ट अप्डेट यह एप्ट अप्डेट एंड एप्डेट एंड पैसे आपको बताने के लिए मैंने बोला है प्रोग्रामिंग लेंग्वेज में इसको एंड नहीं बोलते हैं तो यार आम हैंग्ट तो बहुत दुकान लगा हुए बोलने में पड़ी दिकत होती है उसके बावजूद मैंने सोचा मैंने आप लोगों से कुछ नहीं पहले जी जुबान की थी कि मैं इस पे टेटोरियल वीडियो बनाऊंगा तो आई ट्राइड हूँ जैसा लिया है जो हैं यह इंस्टाल होने भी थोड़ टाइम देगे तो इसके लिए मैं भी वीडियो स्किप करने लगा हूँ आप लोगों ने नहीं स्किप करनी मैं थोड़ी से फ्रेम्स जो हैं उनको स्किप करता हूं यहांसे आज वैसे माशाला इंट्रनेट की स्पीड अच्छी है वरना जो हालात बने हुए पाकिस्तान में इंट्रनेट के आवाले से आप लोग जानते ही हैं आज काफी बेतर है वैसे भी मेरे पास फाइव जी है फ्लैश वाइबर जो पीटिसील का इस पे काफी अच्छी है ग्राउंड में इस आपको डाल देते हैं इसको बावजूद यह वर्क करती रहेगी जैसे कि यह मैंने बेंग्राउंड में डाल दिया है तो यह अब आप लोगों को मैं थोड़ा सा मता दू सिक फॉर कैसे करते हैं यहां पर हमारे पास एक आप्शन होगा सिक फॉर का त तो अगर कुछ मतलब चिंजिद होती है में रिपो में जो अप स्ट्रीव है उसमें अगर कोई मतलब न्यू कमिट होती है तो उसके लिए हो सकता है मुझे यहां पर आप्शन मिले अपडेट प्राउंच और आइदर इट कुड़ भी उपन पॉल रिक्वेस्ट तो अगर तो अपडेट प्राउंच हो तो मैंने सिप्ली अपडेट प्राउंच पे क्लिक कर देना यहां पर होगा ऑप्शन और अगर पॉल रिक्वेस्ट का ऑप्शन हो तो उसके लिए फिर पॉल रिक्वेस्ट पे क्लिक नहीं करना उसके मेरे पोथ पे आजाएगी और करना सिम्पल यहां से आपने हैं इसीपली सर्च करना है तो क्रीम यह हमारे सम्प ले आएगा यह सम्प़ले आगया तो तो यहां पर क्लिक करना है और यह फॉर्ट का अप्शन आपको नीचे मिल जाएगा ओपर भी एक होता है यह तो मैंने पहले से फॉर्ट किया हुआ है तो मुझे को कह रहा कि एक्जिस्टिंग फॉर्ट की आप व्यू कर ले आपको फॉर्ट करने की जरूरत नहीं है यहां से प्यर्ट कोड या क्यूर कोड सेशन आइडी वगरा जो भी चीज़ है सेशन आइडी आपको प्यर कोड या क्यूर कोड दोनों के थ्रू मिल जाएगी मेरे पास शायद सेशन आइडी पहले से मौझूद है तो चले देखते हमारे पैक्जिस कहा तक पहंचे सेशन आइडी मौझूद है लेकर लेकर फाक फिर भी आप लोगों को यह प्रोसेस करके दिखा देता हूँ ताकर आप लोगों के लिए स्वादी रहे तो प्यर कोड पे क्लिक करूँगा यहां पर नबर रेटन करूँगा विद कुंट्री कोड सब्बिट करने पर मुझे एक कोड बिलेगा जो शाहिद अभी नहीं बिल रहा तो रिट्रेश्ट करता हूँ पे इसको और उपर एक आप्शन होगा कि आप लिक डिवाइस के लिए वोड एक्टर करें तो इसे डिवाइस लिक करेंगा और कुछ भी इसको दाद दे देदेगे S is active so it will set to be a session id यह जना आवा में session id में भी इसको copy करते है we choose your region and with 5 and hit enter I will go with 40, 40 is Karachi, hit enter again 40 enter तो आर पैक्जिस गाट इंस्टार्ट तो सेशन आईडी पूट करने के लिए आप लोगोने क्या करना है यह मैंने पहले सेशन आईडी पूट की हुई है add it in place तो यहां पर डिफाल्ट ओनर की जो वैल्यों इसमें आप अपने नंबर पूट करें लिए 害 अगर नचूट को है वह मैंने उसमें तो चलाव सेशन आईडी मैंन आप CPT कोने कोफें पूट की है पूुट की है य cantidad है उवे क्ईरर आडी सेशन आडी सिर्फिक पारणी तिट के लिए उट झात अप्ते हैं है I am going to put it in the .env file to show you guys so edit this file make it .env remove this line what u.s.s.s.id and here ok status view ok put your number here also for the owner 923444844060 this is bind on commit changes and now we will get to the remaining sync at json termix this one .js paste it here and hit enter it removes the all.js version and it will install 20lts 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 20.x 80 polsk so here package installed it will change to . project 20.18.1 this was what we were looking for now we have to clone copy this git clone space paste hit enter after after cloning this we have to change directory cd for change directory directory name ultramd now we will install npm here it is npm install now it is gonna take some minutes so i am keeping some frames again so not package got it solved now we have to start our boot using npm start it will start like this we have to wait a little bit here we have to wait a little bit here it should buffer so it got completed i think and our boot yes yes did we got that message yes we got now we can test it still buffering i think let me show you one thing let me show you one thing let me show you one thing that that how the translator works translate if you wanna translate it in urdu sorry if you wanna translate it in urdu indi or any other language uh id is for i think indonesian it will translate it into indonesian it will translate it into indonesian you can translate in uh more than 200 language i think uh it has image and ai features also that can generate image that can generate image from our prompts internet speed got slow again i think here are some download features here should be tones value and and we you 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 you